आप सभी को नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपके सामने एक पेपर दिखाई दे रहा है, वर्धमान महावीर कोटा ओपन यूनिवर्सिटी का बीए फर्स्ट ईयर का और हिंदी साहित्य की सेकंड बुक का। और दोस्तों जिस बुक का नाम है हिंदी गद्य भाग सेकंड और कथा साहित्य। दोस्तों ये पेपर है जून एग्जामिनेशन 2021 का बीए फर्स्ट ईयर के हिंदी साहित्य सेकंड बुक का। और दोस्तों जून एग्जामिनेशन 2021 वाले आपको पेपर इसीलिए समझने आवश्यक है क्योंकि इन्हीं जून एग्जामिनेशन 2021 वालों के पेपर के पैटर्न के आधार पर आपके जून एग्जामिनेशन 2022 वाले एग्जाम के पेपर आ रहे हैं। तो दो, दोस्तों आज के इस वीडियो में इस जून एग्जामिनेशन 2021 के पेपर को समझेंगे कि पेपर में कितने गद्यांश आएंगे और कौन से प्रश्न किस अध्याय से लिए गए हैं। और साथ ही दोस्तों आपको हिंदी साहित्य के एग्जामिनेशन से पहले तीन से चार दिन का समय दिए गए हैं, उस समय को कैसे मैनेज करके आपको पढ़ना है ताकि वीएम के एग्जाम में आपके अच्छे नंबर आए। और साथ ही दोस्तों ये भी समझने वाले हैं कि आपको गद्यांश की व्याख्या किस प्रकार करनी है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप नए तो आपके अपने चैनल धुरीना स्टडी को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको वीएमयू से संबंधित सभी प्रकार की इंफॉर्मेशन मिलती रहे। और दोस्तों साथ ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में WhatsApp group का लिंक दिया गया है, तो WhatsApp group में जरूर जुड़े, वहाँ भी आपको वीएमयू से संबंधित असाइनमेंट और संबंधित latest news आपको मिलती रही। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले समझते हैं कि आपके पेपर में प्रश्न किस प्रकार आए और कहाँ कहाँ से पूछे गए और गद्यांश की व्याख्या करनी कैसे है। दोस्तों जून एग्जामिनेशन 2021 के जो पेपर के प्रश्न है उसके उत्तर आपको एज it is याद नहीं करना है, क्योंकि ये एज it is प्रश्न तो आएंगे नहीं एग्जाम में। आपको महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्नों के उत्तर आपको साधारण समझ देना है और पेपर को पूरे अच्छी तरह से समझना है कि आपके प्रश्न कहाँ कहाँ से किस अध्याय से आए, तो आप उसी प्रश्न की जो तैयारी करें उसी अध्याय से संबंधित रिलेटिव करें। बड़े वाले प्रश्न किस अध्याय से आए तो उसी अध्याय के बड़े वाले प्रश्नों की तैयारी करें। और दोस्तों हिंदी साहित्य ये सब्जेक्ट है, इस सब्जेक्ट में लगभग ग्यारह नौ कहानियां दी गई हैं और चार उपन्यास, नौ और चार होते हैं तेरह। तो चलिए दोस्तों आज के इस पेपर को समझते हैं। दोस्तों ये पेपर और ब दो खंडों में विभाजित हैं और अ खंड में आपको छोटे छोटे प्रश्न पूछेंगे कि इस कहानी का क्या मूल उद्देश्य है या कहानी के कौन रचनाकार है, इस प्रकार के प्रश्न आएंगे। तो आप जो कहानियां पाठ में देगी तो उन कहानियों के जरूर पढ़े और कहानी के लेखक जरूर याद करें। और इसमें पहला प्रश्न पूछा गया है कि महानगरीय बोध के उपन्यास से आप क्या समझते हैं। दोस्तों महानगरीय उपन्यास के बोध से ये समझते हैं कि महानगरीय या नगर से संबंधित ज्ञान जिस उपन्यास से प्राप्त होता है उसे हम महानगरीय उपन्यास कहते हैं। इस प्रकार आपको उत्तर उत्तर को तीस शब्दों में देना है या उत्तर जिस प्रकार प्रश्न पूछा गया उसी हिसाब से उत्तर देना है।
दूसरा प्रश्न पूछा गया कि सामाजिक टकराहटों की अपेक्षा भीतरी तनाव पर अपनी दृष्टि केंद्रित करने वाली कहानी कौन सी? इस प्रकार आपके छोटे छोटे प्रश्न आएँगे अखंड में आठ प्रश्न और आठ में से आपको चार याद करने हैं। और दोस्तों ये प्रश्न आएँगे आपको कहानियाँ उपन्यास में से। दोस्तों आपको सामान्य जो कहानी दी कि उन कहानियों को जो सार आपको पढ़ देना या उद्देश्य पढ़ देना और कहानी के कहानीकार पूछ लेते हैं। इसमें साधारण सवाल वहीं से आए। इसमें एक आशा मर्दन कहानी का मूल संवेदना लिखनी है, वापसी कहानी के कहानीकार का नाम लिखना है, कहानी और उपन्यास में प्रभावित किस प्रकार भिन्न है। दोस्तों कहानी का जो आकार वो छोटा होता है उपन्यास की दृष्टि से, और उपन्यास का आकार कहानी की दृष्टि से बड़ा होता है। कहानी में जरूर नहीं कथानक होगा, लेकिन उपन्यास में कथानक जरूर होगा। इस प्रकार आप उत्तर लिखना। और नीलकांत का सफर कहानी में किन लोगों का चित्रण हुआ है, और मनोवैज्ञानिक कहानी किससे कहते हैं, जो वो कहानी जो जिसमें मन के भावों का समावेश हो या मन की दृष्टि से या मनोवैज्ञानिक कहानी उसे कहते हैं। अब नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया है कि पुरानी और नई कहानी में अंतर स्पष्ट कीजिए। पुरानी कहानी किस प्रकार, नई कहानी उसमें अंतर स्पष्ट करना। दोस्तों इस प्रकार आपके अखंड में प्रश्न आएगा और ये सभी प्रश्न इस प्रश्न पत्र के हिसाब से दिखे दिखाई दे रहे। आप जब कहानी पढ़ोगे आराम से तो आपके कहानी जो सारांश होता है वो इन प्रश्नों के उत्तर में लिख सकते हो। संबंधित बहुत ही सरल सवाल पूछे गए अखंड में जून एग्जाम। आप कहानियां पढ़ोगे तो आपको इन इन प्रश्नों के उत्तर आराम से लिख याद हो जाएंगे। वापसी कहानी के कहानीकार रखना है। आप तो जब हिंदी साहित्य की सेकंड बुक का प्रथम पृष्ठ खोलोगे, जो वहां पाठ का इंट्रोडक्शन दिया होगा, तो इस प्रश्न का उत्तर वहीं आपको मिल जाएगा, वापसी कहानी के कहानीकार। अब दोस्तों चलिए ये था अखंड। अब चलते हैं दोस्तों ब खंड पर। और ब खंड दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये खंड है वो छप्पन नंबर का है। सत्तर में से छप्पन नंबर का ब खंड है और अ खंड है वो मात्र चौदह नंबर का है। तो दोस्तों ब खंड में आपके आएंगे तीन गद्यांश, आपके आएंगे तीन गद्यांश। और दोस्तों हिंदी साहित्य की सेकंड बुक के गद्यांशों की व्याख्या करनी है वो सबसे सरल है। जब आप गद्यांश पढ़ोगे तो जो गद्यांश का सार है या गद्यांश में जो बात बताई गई वो बात आपको आराम से समझ आएगी। गद्यांश में सबसे महत्वपूर्ण बात यह ध्यान रखनी है कि ये गद्यांश किस अध्याय से लिया गया। यानी सबसे पहले आपको लिखनी है प्रसंग। तो प्रसंग में आपको ये लिखना है कि ये गद्यांश इनके द्वारा रचित है, इस अध्याय से लिया गया, इस कहानी से लिया गया। महत्वपूर्ण बात ध्यान रखनी है आपको प्रसंग ही। आप जब कहानियां पढ़ोगे तो आपको याद हो जाएगा कि ये इस कहानी से लिया गया गद्यांश है। बाकी आप गद्यांश का आप जब पढ़ोगे तो जो गद्यांश का सार है या गद्यांश जो शब्द दिए गए वो थोड़ा उधर उधर वाक्य बनाकर आप इसकी व्याख्या कर सकते हो और एक दो लाइन आप विशेष में लिख सकते हो। तो दोस्तों गद्यांश की व्याख्या करना सबसे सरल है, क्योंकि गद्यांश का उत्तर है वो आपको गद्यांश में मिल जाता है, बस उसको आपको थोड़ा तरीका बदल के लिखना होता है। खाली प्रसंग जो कहाँ से लिया गया ये प्रसंग का थोड़ा ध्यान रखना। बाकी ब खंड इसमें अब की बार बहुत महत्वपूर्ण, अ खंड में तीन गद्यांश आएंगे और तीनों चौदह चौदह नंबर के आएंगे। इस प्रकार आपके तीन सवाल आएंगे और चार में से तीन सवाल तो आपके गद्यांश वाले ही हो गए। अब चलते हैं पहला, दू, दूसरा, तीसरा और चौथा गद्यांश वाले सवाल हैं और उसके बाद बचते हैं तीन और दो पांच सवाल।
और तीन तो हो गए गद्यांश आठ में से, अब बसे पीछे पांच सवाल। अब दोस्तों आपको इन पांच सवालों के लिए तैयारी कहाँ से करनी, कैसे करनी, मैं आपको सरल भाषा में समझा देता हूँ। दोस्तों आपको जो कहानियां और उपन्यास वाले पार्ट हैं वो पार्ट आपको पढ़ लेना है। जो पीछे दी गई आप कहानी स्वतंत्रता से पहले कहानी दी गई, मैं आपको पहले कहानी बता देता हूँ कितनी है पार्ट में। दोस्तों आपके पार्ट में ये चार और ये तीन दो पांच कहानी यानी नौ कहानियां दी गई। और दोस्तों आपको अगर कोई कहानी समझ नहीं आती तो आप यूट्यूब की या अन्य किसी प्लेटफॉर्म की हेल्प या सहायता ले सकते हो। कहानी का नाम और लेखक का नाम लिखोगे और जब आपको लिखोगे तो यूट्यूब पर मिल जाएगी और आपको उस यूट्यूब वीडियो जब से छोटा हो तो वीडियो आप उस उद्देश्य कहानी का आप ये समझ सकते हो। बाकी दोस्तों बड़े वाले प्रश्न के लिए आप कहानी ये जरूर पढ़े, नौ कहानियां, और कहानियां जिसको इंटरेस्ट आता पढ़ना वो पढ़े, और कहानी समझ में भी सरल भाषा में आ जाती है। और दोस्तों ये आठ प्रश्न के लिए आप कहानियां जरूर पढ़े और कहानियों में से आपको प्रश्न आएगा। प्रश्न किस प्रकार आएगा कि पुष्कर कहानी के जो मूल संवेदना बताइए या पुष्कर कहानी से क्या आशय, इस प्रकार के बड़े बड़े सवाल आएंगे। उसमें आपको कहानी से रिलेटेड जो भी याद है वो लिख सकते हो। तो जून एग्जामिनेशन 2022, सॉरी जून एग्जामिनेशन 2021 में इस प्रकार प्रश्न पूछे गए। परमात्मा का कुत्ता सरकारी तंत्र में व्याप्त भ्रष्टाचार का करार व्यंग्य, इस कथन को स्पष्ट करना। अगर आपने परमात्मा का कुत्ता कहानी पढ़ी तो उस कहानी से संबंधित रिलेटेड जो भी आपको आता है वो इस प्रश्न प्रश्न में आप आराम से लिख सकते हो। अगर आपको ये प्रश्न का उत्तर नहीं आता तो उस कहानी में जो पढ़ा है वो आप तुक्के के रूप में भी चला सकते हो। अब दोस्तों नेक्स्ट छठा सवाल है निर्मला उपन्यास। ये उपन्यास से लिए गए अनमोल विवाह से उत्पन्न किन किन समस्या उल्लेख किया है। अगर आपने उपन्यास पढ़ा है तो आपको इस, इसका भी उत्तर आसानी से आ जाएगा। और सातवां प्रश्न पूछा है महाभोज उपन्यास की कथा के वैशिष्ट्य पर प्रकाश डालिए। दोस्तों इस बुक में जो हिंदी साहित्य सेकंड बुक है, इस उपन्यास से संबंधित जो पार्ट दिए गए वो चार पार्ट दिए गए और चार पार्ट आराम से पढ़ोगे तो दो प्रश्न आपके उपन्यास में से आ जाएंगे और बाकी दो प्रश्न आप आराम से गद्यांश से कर सकते हो, या आप जो नौ कहानियां पढ़ते हो तो आपके आठ में से चार प्रश्न तो उस कहानियों में से आ जाएंगे। और आठवां प्रश्न पूछा गया दोस्तों सामनाथ उनकी धर्मपत्नी सीप दावत के लिए कैसे तैयार करी। और तीसरा लास्ट प्रश्न आंचलिक उपन्यास पर टिप्पणी लिखनी। और दोस्तों ये तीन प्रश्न तो आपके आगे उपन्यास से, और उपन्यास से पार्ट है चार। अगर आप चार पार्ट पढ़ते हो उपन्यास के और कहानियों के तो आपको आराम से इस पेपर में कोई दिक्कत नहीं होगी, आप आराम से जो है सभी प्रश्न के उत्तर लिख दोगे। क्योंकि दोस्तों आपको आठ में से चार और आठ में से चार दोनों खंडों में उत्तर करने का ऑप्शन है। आप आधी बुक कहानियां और उपन्यास पढ़ते हो तो आप आराम से पास हो जाओगे। और कहानियां और उपन्यास के कुल मिलाकर कितने पार्ट होते हैं, तो कुल मिलाकर शायद तक तेरह पार्ट होते हैं। और आपको इस पॉलिटिकल सब्जेक्ट का आज दस तारीख को पेपर है, उसके बाद आपके दिन बसे पांच।
अब आप रोजाना चार चार पार्ट पढ़ते हो तो तीन दिन में आपके आराम से कंप्लीट हो जाएंगे हो जाएंगे। बाकी दोस्तों नेक्स्ट वीडियो आपके एक इस सब्जेक्ट के मॉडल पेपर का आएगा और उसके बाद दोस्तों इस पार्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो भी आएगा। दोस्तों बाकी दोस्तों आपने पॉलिटिकल वाला मॉडल पेपर वाला वीडियो देखा होगा तो उसमें आपके जो दो तीन सवाल हैं वो मॉडल पेपर में से एज it is आए। कौन से सवाल आए तो मैं आपको बता देता हूँ। एक सवाल आया था कौटिल्य के सप्ताह सिद्धांत की व्याख्या करनी, एक वो वाला प्रश्न एज it is आए और एक प्रश्न आया था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के अनुसार सामाजिक न्याय को परिभाषित कीजिए। दोस्तों वो भी प्रश्न था, वो भी उस मॉडल पेपर में दिया गया, वो भी सेम आया। और एक प्रश्न आया तिलक का स्वराज से या तिलक का राष्ट्रवाद से क्या संबंध है, तो उस उस प्रश्न का उस घुमा कर दिया गया। मैंने उस मॉडल पेपर में यह प्रश्न बताया कि तिलक के स्वराज से आप क्या समझते हैं, तो प्रश्न का उत्तर वही था कि तिलक ने कहा राष्ट्रवाद स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूंगा। दोस्तों बाकी आपको वीएमयू से संबंधित सभी प्रकार की लेटेस्ट न्यूज इन्फॉर्मेशन सभी प्रकार की मिलती रहेगी। और अगर आप WhatsApp group से नहीं जुड़े हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक दिया गया, वहां से जुड़ जाए। और बाकी दोस्तों आपको इस पार्ट टॉपिक से संबंधित आपको महत्वपूर्ण प्रश्न और मॉडल पेपर मिलेगा, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।